नमस्कार दोस्तों आज हम बना रहे हैं बिना मिल्क पाउडर बिना खोया के बेशन के बहुती सौधिस्ट मोदक की रेसिपी तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम ग्यास पर एक कड़ाई रखेंगे और कड़ाई में डालेंगे तीन बड़े चम्मज घी जैसे हमारा गी गरम होता है अब हम इसमें डालेंगे 5 कटे हुए बादाम 5 कटे हुए काजू डालेंगे और 10-11 पिस्ता डालेंगे इस तरह से कटे हुए ड्राइप रूट का हमें हलका कलर चेंज होने तक घी में फ्राय कर लेना है बस इतना ही हमें इसका color change कर लेना है अब हम dry fruit को निकाल के एक plate में रख देंगे वह इसी dry fruit डालना पूरी तरा शो optional है आप चाहे तो इसे skip कर सकते हैं अब हम इसी घी में डालेंगे एक cup बेसन बेसन को हम छान के ले लेंगे इस समय पर ग्यास की आज को slow पर रखेंगे और slow आज पर ही बेसन को लगातार चलाते हुए इसको हम भून लेंगे बेसन को भूनने के लिए करीब 7-8 मिन्ट लएगा slow आज पर और आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसन का color हलका change हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूत दूत के साथ मेने मलाई भी ली है तीन चमच के आसपास होगी यह मलाई अगर आप मलाई नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे skip कर सकते हैं लेकिन मलाई से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मौदक का बिलकुल मावे की तरह अब हम इसमें डालेंगे हाप कप चीनी यानि की शुगर अगर आप मिठा थोड़ा जादा पसंद करते हैं तो आप एक या दो चमच चीनी और डाल सकते हैं लेकिन एक कप बेशन के लिए हाप कप चीनी एकदम परफेक्ट होती है अब हम सारी सामगरी को बहुत ही अच्छा से मिक्स करेंगे देखिए ये बहुत ही अच्छा से मिक्स हो चुका है अभी इसमें कोई भी लंस नहीं है बेशन के अब हम ग्यास के आज को स्लो रखेंगे और स्लो आज पी ही इसको पकने देंगे तब तक हम अगली तयारी करेंगे यहापर मैंने एक मिक्सर जार लिया है इसमें डालेंगे वन फोर्ट कप काजू और इसे के साथ डालेंगे वन फोर्ट कप नारेल अब हम इसको दरदरा सा पीस लेते हैं देखिए इस तरह से ज़्यादा इसका पाउडर नहीं किया है मैंने देखिए मोदक का बैटर भी हमारा काफी गाड़ा हो चुका है एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको ताकि इनीचे से लगे नहीं अब हम इसमें डालेंगे नारेल और काजू का पाउडर पाउडर को भी हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बैटर में मिक्स होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे यलो फूट कलर तीन से चार बूंत ये डालना पूरी तरह से आप्शनल है आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं काजू और नारेल का पाउडर डालने के बाद इसको हम तीन से चार मिनिट के लिए और पकाएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से गाड़ा हो चुका है अभी देखिए चमच के साथ बैटर भी बहुत ही अच्छे से कड़ाय में घूम रहा है मतलब ये पूरी तरह से अभी रेडी हो चुका है अब हम गयाच के आज को बंद करेंगे कड़ाय को नीचे उतार के बैटर को एक बाउल में रख लेंगे अब हम बैटर को इस तरह से फैला के रखेंगे और इसमें डालेंगे आदा चोटा चमच इलाइची पाउडर इलाइची पाउडर को भी हम बैटर में बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम मौदक के बैटर को पूरी तरह से थंडा करेंगे थंडा करने के लिए आप इसको फ्रीज में भी रख सकते हैं या फिर आप इसको फ्यान के नीचे भी रख सकते हैं देखिए बैटर हमारा पूरी तरह से थंडा हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे काजू, बादाम और पिस्ता जो हमने फ्राय करके रखाता हो अब हम इसको हाथ से ही बहुती अच्छा से मिक्स कर लेते हैं देखिए इस तरह से देखिए ये बहुती अच्छा से मिक्स हो चुका है अभी अब हम लेंगे मोदक का साचा और मोदक के साचे को घी लगा करके ग्रीज करेंगे ताकि हमारा मोदक बहुती आसानी से निकल सके घी लगाने के बाद अब हम मोदक का बैटर लगाएंगे इस तरह से दोनों साइड से मोदक का बैटर लगाते समय हलकाई से प्रेज भी करेंगे ताकि इसमें कली बहुती अच्छा से आए अब हम मोदक के साचे को बंद करेंगे और उपर से भी इस तरह से प्रेज करेंगे थोड़ा सा ब गंपति बापाको तो जरूर पसंद आएंगे ये मौदक इसी तरह से सारे मौदक बना करके रेड़ी करेंगे हम। अग्मित करती हूँ, आपको ये आज का वीडियो पसंद आई होगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चानल को ससक्राइब कीजिए वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई